सबको नमस्कार कल 20 तारिक है और केंद्र सरकार के दिशानिर देशों के नुसार कल से उन उन खेत्रों में जहां पर करोना का असर कम है या करोना नहीं है वहां पर लॉकडाउन के शर्तों में थोड़ी धील दी जा सकती है तो हम सब लोगों को बैठके ये सोचना है कि कल से क्या धील दी जानी चाहिए और अगर धील दी जानी चाहिए तो कितनी धील दी जानी चाहिए केंदर सरकार का कहना है कि जो जो होट स्पाट्स हैं और जो कंटीनमेंट जोन्स हैं उन में धील फिलहाल नहीं दी जानी चाहिए तोस्थितियां खराब हैं और अपने को कन्ट्रोल करने की ज़ूरोप है दिल्ली में 11 जिले हैं दिल्ली के 11 के 11 जिले हॉट स्पॉर्ट डिकलेर किये गये हैं तो केंद्र सरकार के मताविक तो सभी containment zones में धील नहीं दी जा सकती है हमने दिल्ली सरकार में अपनी भी assessment की पिछले कुछ दिनों में मैंने कई experts से बात की लोगों से बात की और उन सारी चर्चाओं का जो नतीजा निकला वो मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ पिछले कुछ दिनों से दिल्ली में करोना के केसेज में बढ़ोतरी होनी शुरू हुई है हमने टेस्ट भी ज्यादा करने चालो किया है पिछले कुछ दिनों हमने काफी टेस्ट किया है दिल्ली के अंदर और करोना के केसेज में बढ़ोतरी भी चालो हुई है कल हमारे पास 736 केसेज के टेस्ट की रिपोर्ट आई उन 736 में से 186 करोना के मरीज निकले यानि कि 25 परसेंट लोग करोना के मरीज निकले एक सो च्छासी तो काफी ज्यादा है यह एक सो च्छासी के एक सो च्छासी सभी एस्म्टोमेटिक हैं इन में किसी में भी सिंटम्स नहीं है किसी को बखार नहीं है किसी को खासी नहीं है किसी को सांस की शिकायत नहीं थी उनको पता ही नहीं था कि उनको करोना है उनको पता ही नहीं था कि वो करोना लेके घुम रहे हैं इधर उदर ये और भी खतरनाग बात है कि करोना फैल चुका है बहुत सारे लोग करोना लेके घुम रहे हैं और ये बिमारी ऐसी है कि किसी को पता भी नहीं चलता है कि मुझे बिमारी हो गई है कई बार symptoms नहीं आते, बिमारी हो जाती है, किसी आदमी का immune system strong है और वो घुमता रहता है, और वो पता है कितने लोगों को कर देता है तो ये 186 लोग अपनी अपनी जिंदगी में घुम रहे थे, इनमें एक विक्ति से जब हमने बात की है, उसने बताया जी मैं फलाने फलाने food center में खाना रोज देते हैं, lunch और डिना, वो क्याता है जी मैं पिछले कुछ तिनों से रोज सरकार के food center में जाके खाना बटवाने का काम कर रहा था, आप सोचो उसने वहां कितने लोगों को infect कर दिया होगा, तो मैंने आज ही आदेश दिया हैं उस food center में जितने लोग आते हैं, मैं एजियूम कर रहा हूँ कि डेली वही वही लोग आते होंगे एक center में खाना खाने के लिए, उन सब की rapid testing करवाएंगे, जितने भी लोग आते हैं, और दिल्ली में जितने भी कि हमारे food centers हैं, उन सभी food centers में खाना बांटने वाले सभी volunteers का और करमचारियों का हम rapid testing कराएंगे, तो इससे ये दिखता है कि दिल्ली के अंदर इस time फैलना चालू हो गया है, रोज containment zones बढ़ते जा रहे हैं, जहां पर operation shield लागू किया जाता है, आज की date में 77 containment zones बन गए हैं दिल्ली के अंदर, हमने containment zones में random testing कराई थी, कहीं से 200 का sample लिया, कहीं से 100C का sample लिया, कहीं से, वहाँ पर random testing कराई थी, वहाँ पर निकल के आया कि कुछ containment zones जहां पर लोगों ने बात मानी, लोगों ने अनुशासन का पालन किया, लोग अपने अपने घरों में रहे, वहाँ पर एक भी निया case नहीं आया, लेकिन जहां लोगों ने बात नहीं मानी और लोग गलियों में निकल आये, हम उस containment zone के अंदर किसी को नहीं आने देते हैं, बाहर किसी को नहीं जाने देते हैं, लेकिन अंदर लोग तो लोग एक दूसरे के घर में जाते रहते हैं, लोग नहीं मानते हैं, काफी उनको मनाने की कोशिश की जाते हैं, सक्ती करने की कोशिश की जाते हैं, लेकिन कई कई जैसे के लोग नहीं मानते, जैसे मैंने कल आपको जहांगीरपुरी का उधारन दिया, जहांगीरपुरी की एक गली, उसके अंदर एक ही परिवार के कई सारे घर थे, चाचे, मामे, ताय, ताय, यह सब, उनमें एक ही परिवार के 26 केस पॉजिटिव निकले, क्योंकि वो माने ही नहीं, कंटेन्मेंट जोन होने के बावजूद वो एक दूसरे के घरों में जाते रहे, तो जहां-जहां कंटेन्मेंट जोन में लोगों ने बात मानी है, वहां एक भी नई केस नहीं मिले, और जहां लोगों ने बात नहीं मानी, वहां पे कुछ कंटेन्मेंट जोन में क स्थिती चिंता जनक है पर घबराने की ज़रूरत नहीं है अपने को सबको अनुशासन में रहके इसको कंट्रोल करने की ज़रूरत है आज दिल्ली में टोटल 1893 केस हैं मोटा मोटा 1900 मालो 1900 केस हैं 1900 में से 26 ICU में हैं और 6 वेंटी लीटर पर हैं लगबग 43 लोगों की मोट हो चुकी है 26 ICU में है 6 वेंटी लीटर पर हैं आप सोच के देखो कि अगर लॉगडाउन नहीं होता तो क्या होता दूसरे देशों का जो हाल है भगवान ना करे अगर ऐसा अपने देश में होता अगर लॉगडाउन नहीं होता मालो तीन हजार लोगों को बढ़ जाती मालो दो ड़ाई हजार लोगों को वेंटिलेटर के जरूर पड़ जाती है और ज्यादा लोगों को इतने तो आई सिँव stuffs ही नहीं थे एतने तो वेंटिलेटर ही नहीं है इतली में स्पेन में अमरेका में यही mielि देखने को मिल रहा है कि कि आईसिव कम पड़ गए, वेंटिलेटर कम पड़ गए, अस्पताल की विवस्थाएं कम पड़ गई, सडकों के ऊपर, अस्पताल के बाहर लोग पड़े हुए हैं, जिनको इलाज नहीं मिल पारा, अगर लॉकडाउन नहीं होता, तो स्थिती ऐसी हो सकती थी, लॉकडाउन की वजए से केसिस कम ह है फिलहाल, आज दिल्ली में पूरे देश की दो प्रतिशत जन संख्या रहती है, लेकिन पूरे देश के जितने कोरोना के मामले हैं, उसका बारा परसेंट मामले कोरोना की दिल्ली में है, क्यों? दिल्ली देश की राजधानी है, इसलिए दिल्ली को कोरोना की सब से मुश्किल लड़ाई इस ताइम दिल्ली लड़ रही है पिछले दो ढ़ाई महीने के अंदर विदेशों से जितने लोग आए वो ही लेकर आए कोरोना विदेशों से अपने देश में तो था नहीं जितने विदेशों से लोग आए सबसे ज़ादा लोग दिल्ली में आएं, क्योंकि दिल्ली देश की राजदानी है, अंतराष्ट्रे, एरपोर्ट और भी कई जगे है, लेकिन सबसे ज़ादा लोग यहाँ आते हैं, सबसे ज़ादा लोग यहाँ आए, उनको हमने कورई टाइम में रखा, लेकिन उसके पहले न पड़ी. तो आज जब ये निर्ने अपने को लेना है कि कल से कुछ धिलाई देनी है की नहीं देनी? मैं भी देना चाहता हूं धिलाई. इतनी सकती बड़ी मुश्किल हो जाती है. कैसे लोगों का गुजारा चलेगा? कैसे रोगों की रोजी रोटी चलेगी? कैसे लोगों का घर चलेगा लोग बहुत मुश्किल में हैं बच्चों के स्कूल बंद है हम भी धिलाई देना चाहते हैं लेकिन धिलाई देना बड़ा असान है और धिलाई दे दी और स्थिती बहुत खराब हो गई और उसके बाद अगर आईस्यू कम पढ़ गए और अस्प थोड़ा सहियम बरतने की जरूरत है हमने निरने लिया अपने दिल्ली वासियों के जिन्दीगी का खयाल रखते हुए सब की सेहत का खयाल रखते हुए कि फिलहाल लॉकडाउन की शर्तों में कोई धिलाई नहीं दी जाएगी एक हफते के बाद फिर से हम सारे एक्सपर्ट इसके साथ बैठके सब के साथ बैठके इस पर दुबारा इसकी एसेस्मेंट करेंगे और अगर जरूरत पड़ी तो उसके बाद धिलाई दे सकते हैं लेकिन फिलहाल दिल्ली में किसी तरह के कोई धिलाई नहीं दी जा रही है नमस्कार बिहार और जाठखन की तमाम खबरों के लिए हमारी यूटीब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दवाना ना भूलें